Hindi Bible message prayer centre में आपका स्वागत है। रोजाना हजारों लोग हमारे साथ सुबह शाम की प्रार्थना में शामिल होते हैं तथा बहुत लोग हमारे प्रेयर टावर के माध्यम से रोजाना प्रार्थना करवाते हैं। लगातार प्रार्थना में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
जय मसीह की। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे, खुश और आनंदित होंगे और प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्मों को कर रहा होगा। और आज का दिन के लिए हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं। ये सुंदर दिन प्रभु ने आपके, मेरे, हम सबके जीवनों में जोड़ा है, इसके लिए हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं। और मेरी प्रार्थना है कि आज का दिन आपका बहुत अच्छा गुजरे, आपकी मनोकामनाएँ आज पूरी हों, परमेश्वर आपके साथ में रहे, आपके कामों को आज सफल करे। और आइए हम परमेश्वर के वचन की ओर देखते हैं। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हो सकता है आप इस समय स्ट्रगल कर रहे हों लाइफ में, किसी समस्या में हो, परेशानी में हो, या फिर कोई बीमारी, कोई रुकावट, कोई बाधा आपके जीवन में हो, कुछ विरोधी लोग आपके जीवन में हो, तो ऐसे समय में आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। बस परमेश्वर के वचन पर भरोसा रखें, क्योंकि परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है। लूका रचित सुसमाचार उसका एक अध्याय तीस पद यदि आप पढ़ेंगे तो वहां पर लिखा है, स्वर्गदूत ने उससे कहा, हे मरियम भयभीत न हो। परमेश्वर का वचन आज सुबह में आपसे कहता है कि भयभीत न हो, डर मत, घबरा मत, व्याकुल मत हो, चाहे जीवन में कैसी भी समस्या क्यों नहीं है, लेकिन तू भयभीत न हो। क्यों भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है? क्यों मैं कह रहा हूं कि आपको भयभीत नहीं होना है, डरना नहीं, घबराना नहीं है। चाहे जीवन में संकट है, चाहे जीवन में कर्ज है, चाहे जीवन में बीमारी है, चाहे कोई भी समस्या क्यों नहीं है, चाहे आप स्ट्रगल कर रहे हैं, आप सफल नहीं हो पा रहे हैं, आप बार-बार परीक्षा दे रहे हैं लेकिन आप असफल हो जा रहे हैं, अनेक प्रकार की बातें हो सकता है आपके जीवन में हो। इसलिए मैं कह रहा हूं भयभीत होने की आपको आवश्यकता नहीं है। परमेश्वर का वचन आगे कहता है, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह तुझ पर हुआ है, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह आप पर है, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह आपके ऊपर है, इसलिए आपको भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। इस संसार में आपको डरने की आवश्यकता नहीं, भयभीत होने की आवश्यकता नहीं। इन समस्याओं, परेशानियों, बीमारियों को देखकर आपको भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह आप पर हुआ है। परमेश्वर ने लाखों करोड़ों की भीड़ में से आपको चुना है ताकि आप पर वो अपना अनुग्रह करे। आपको बुलाया है, आपको नियुक्त किया है, आपको अलग किया है, आप पर अनुग्रह किया है, अन्य लोगों पर नहीं। तो आप एक स्पेशल व्यक्ति हैं, आप एक महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं, आप एक चुने हुए हैं। बाइबल कहती है कि तुम मेरे निज धन हो, परमेश्वर कहता है तुम मेरी आंख की पुतली के समान हो, तुम मेरी संतान हो। आप कुछ स्पेशल हैं परमेश्वर के लिए। आपको परमेश्वर ने करोड़ों की भीड़ से अलग किया है।
आप महत्वपूर्ण हैं। और परमेश्वर का वचन कहता है कि तुझ पर अनुग्रह हुआ है, तुझ पर अनुग्रह है। अब आप में से बहुत से भाई बहन कहेंगे यदि मेरे पास अनुग्रह है, यदि मुझ पर परमेश्वर ने अनुग्रह किया है तो मैं स्ट्रगल क्यों कर रहा हूं? यदि मुझ पर परमेश्वर ने अनुग्रह किया है तो मैं आज बीमारी में क्यों हूं? यदि परमेश्वर ने मुझ पर अनुग्रह किया है तो मेरे जीवन में इतनी रुकावटें, बाधाएं क्यों? दोस्तों, आज मैं आपको कहना चाहूंगा कि अनुग्रह का मतलब यह नहीं कि आपके जीवन में कोई स्ट्रगल नहीं आएगा। हो सकता है स्ट्रगल आए, समस्याएं आए, लेकिन अनुग्रह का मतलब है परमेश्वर उस समस्या में भी आपको अनुग्रह देगा और आपको उस समस्या से बाहर निकालेगा, उस परिस्थिति से आपको बाहर निकालेगा। जैसे हम लोग देखते हैं मरियम के जीवन में परमेश्वर ने यहां पर कह दिया कि तुझ पर अनुग्रह हुआ है। उसके बाद स्वर्गदूत उससे कहते हैं कि तू कुंवारी गर्भवती होगी। कितनी बड़ी बात है एक छोटी लड़की के लिए गर्भवती होना, जिसकी अभी शादी नहीं हुई, और उस समय की बात, उसके लिए कितना बड़ा स्ट्रगल था, बहुत बड़ा स्ट्रगल। उसको लोग मार सकते थे, उसको घर से निकाल सकते थे, उसको प-, उस पर पथराव कर सकते थे, बहुत कुछ उसके साथ में हो सकता था। और मैं सोचता हूं कि कुछ-कुछ बातें तो हुई भी होंगी जब लोगों को पता चला होगा कि मरियम कुंवारी गर्भवती है, क्योंकि जैसे यूसुफ को पता चला वैसे औरों को भी हो सकता है पता चला हो। और बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए हों, बहुत सारे लोगों ने बातें बनाई हों, लेकिन मरियम ने उन सब बातों को सहा। कहने का क्या मतलब है? अनुग्रह हुआ है, क्यों? ताकि आप उस समस्या के दौरान, उस परेशानी के दौरान भी उनसे बाहर निकल सको। परमेश्वर आपको उस समय भी मजबूत करेगा, क्योंकि हम इंसान हैं, इस संसार में हैं, दुख, बीमारियां, परेशानियां, समस्याएं तो आती जाती रहेंगी, लेकिन परमेश्वर ऐसे समय में भी हमें ढाढ़स देगा, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह हम पर है। इसीलिए भजनकार दाऊद कहते हैं कि मैं चाहे घोर अंधकार भरी हुई तराई से होकर गुजरूं, मैं हानि से न डरूंगा। क्यों नहीं डरेगा वो? क्योंकि उस पर परमेश्वर का अनुग्रह है, क्योंकि वो परमेश्वर का चुना हुआ व्यक्ति है, उसे विश्वास है इस बात पर, इसलिए मैं डरूंगा नहीं, क्योंकि मेरी कोई हानि नहीं होगी। वो ये नहीं कहता कि परमेश्वर मुझे जाने ही नहीं देगा उस अंधकार भरी हुई तराई, नहीं, वो गुजर रहा है उस समस्या से होकर, तब कहता है कि मैं हानि से नहीं डरूंगा, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह मुझ पर है। पौलुस भी इस बात को कहते हैं। पौलुस कहते हैं कि मेरे शरीर पर कांटा चुभोया गया है, कोई समस्या है, और वो उस समस्या को दूर करने के लिए तीन बार प्रार्थना करते हैं, लेकिन परमेश्वर का जवाब आता है कि मेरे अनुग्रह तेरे लिए बहुत, मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है। इस समस्या में, इस परेशानी में मेरा अनुग्रह तेरे लिए है।
मेरी सामर्थ निर्बलता में सिद्ध होती है। जब तुम निर्बल होते हो तब मेरी सामर्थ, तब मैं तुम्हारे जीवन में काम करता हूं। तो आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा, चाहे आप कैसी भी समस्या से होकर क्यों न गुजर रहे हैं, लेकिन इस बात पर भरोसा रखें, परमेश्वर का अनुग्रह मुझ पर है, इसलिए मैं भयभीत नहीं होऊंगा, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह मुझ पर हुआ है। उसने मुझे चुना है, उसने मुझे नियुक्त किया है, करोड़ों की भीड़ से अलग किया है। मैं उसका निज धन हूं, मैं उसकी चुनी हुई प्रजा हूं, मैं उसकी आंख की पुतली हूं, इसलिए मुझे डरने की आवश्यकता नहीं है, मुझे भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। मेरी सगाई परमेश्वर से हो रखी है और वो उसकी मैं दुल्हन हूं। आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपका दूल्हा बहुत सामर्थी है, बहुत पावरफुल है, उसके लिए कोई भी काम असंभव नहीं। इस स्ट्रगल के समय में प्रभु आपके साथ में है, वो आपको सामर्थ्य देगा। आपकी निर्बलता में प्रभु आपके साथ में खड़ा है आपके जीवन में काम करने के। इसलिए भयभीत न होइए, निराश न होइए, विश्वास में बने रहें और प्रार्थना करते रहें। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन। दोस्तों, हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने इस नए भजन पर, राज्य पर बहुत प्यार दिखाया है, क्योंकि एक प्रार्थना है जिस प्रार्थना को करने के लिए प्रभु यीशु मसीह ने कहा, इस प्रार्थना को किया करना कि प्रभु तेरा राज्य आए। अब वही हमने भजन में कहा है और आप इस भजन पर बहुत प्यार दिखा रहे हैं, इसलिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। और राफा प्रेयर को भी आप लोग बहुत सुन रहे हैं, इसके लिए हम धन्यवाद करते हैं। आप रोज सुबह शाम इस राफा प्रेयर को कर रहे हैं और बहुत सारे लोगों के कमेंट्स हैं, टेस्टिमनीज हैं कि परमेश्वर ने इस प्रार्थना के द्वारा उनके जीवन में काम किया है। बहुत सारे लोगों ने कहा कि जो प्रार्थना करना नहीं जानते थे उन्होंने इस प्रार्थना को सुनकर प्रार्थना करना सीखा है। यदि आपके पास भी कोई भी गवाही है तो आप हमें जरूर से भेजें ताकि उस गवाही को सुनकर बहुत सारे लोग आशीषित हो सकें। यदि आप हमसे बातचीत करना चाहते हैं या फिर हमारी प्रार्थनाओं में शामिल होना चाहते हैं तो जरूर से हमारी जूम मीटिंग में जुड़िए, जिसका व्हाट्सएप नंबर ये यहाँ पर शो हो रहा है और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा हमारी व्हाट्सएप कम्युनिटी का। आप उस कम्युनिटी में जुड़कर हम आपसे, अ, जूम मीटिंग का लिंक शेयर करेंगे ताकि आप हमारे साथ में जुड़कर परमेश्वर की महिमा को कर सकें।
हाय, मेरा नाम प्रतीक करवाल है और ऐसे तो कई चमत्कार हुए हैं मेरे जीवन में, लेकिन आज जिस चमत्कार के बारे में मैं आप सबको सभी को बताना चाहता हूँ वो बहुत स्पेशल है मेरे जीवन में। मैं पिछले दो साल से निरंतर कोशिश कर रहा था अपने करियर में ग्रो करने की, सोच रहा था कि फोटोग्राफी में मैं आगे और कैसे बढ़ सकता हूँ। तो मुझे समझ में आया कि फ़ॉरेन जाके कुछ कोर्स करना चाहिए। उसके लिए बहुत ट्राई कर रहा था, ट्राई कर रहा था मगर कोई जवाब नहीं आ रहा था सामने से।
बल्कि अड़चने और ज़्यादा बढ़ रही थी। लेकिन मैंने और मेरी मम्मी ने ब्रदर pk masih के प्रेयर सेंटर में प्रार्थना रिक्वेस्ट देना नहीं छोड़ा, हमने निरंतर प्रार्थना में रहना नहीं छोड़ा। और आज दो साल बाद प्रभु यीशु मसीह ने मेरे जीवन में इतना बड़ा चमत्कार किया है कि जिस छोटे से कोर्स के चक्कर में मैं सोच रहा था, निरंतर प्रार्थना कर रहा था, उन्होंने मुझे डायरेक्ट बिना बैचलर्स की मास्टर्स का ऑफर दिलाया लंदन से। मैं आज ये इतनी बड़ी खुशी की बात आप सभी विश्वासी भाई बहनों के साथ शेयर करना चाहता हूँ और आप सभी को बताना चाहता हूँ कि आपकी प्रार्थना कभी खाली नहीं जाएगी। और वो ब्रदर pk masih जो हमेशा कहते थे कि वो वचन कि वो तुम्हें पूछ नहीं मगर सर ठहराएगा, वो वचन आज मेरे जीवन में पूरा हुआ है। प्रभु यीशु मसीह ने वो कर दिखाया है मेरे जीवन में, भले ही थोड़ा लेट, लेकिन उन्होंने मुझे एक ऐसी अपॉर्चुनिटी दी जिसके बारे में मैंने कभी ना सोचा था ना कुछ। सच में प्रभु यीशु मसीह बहुत महान है। मैं ब्रदर pk masih उनके एंटायर प्रेयर prayer center का और सिस्टर Amrita masih का तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ।
यदि आज आपके पास कोई भी प्रार्थना निवेदन है तो अपने प्रार्थना निवेदनों को आप प्रभु के आगे रखें। प्रभु यीशु मसीह आपके निवेदनों को सुनकर, उन प्रार्थना विनतियों को सुनकर उनका उत्तर देंगे। आइए मिलकर हम प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं, आपकी तारीफ करते हैं क्योंकि आप इसके योग्य हैं। आज जितने भी भाई बहन, बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग प्रभु जी इस subah ki prathna में हमारे साथ शामिल हैं, प्रभु यीशु के नाम से प्यारे परमेश्वर प्रभु जी, हर एक जन आपकी उपस्थिति को महसूस करे, हर एक जन परमेश्वर पिता धन्यवाद के साथ प्रभु तेरी उपस्थिति में आए। परमेश्वर मेरे खुदावंद, मैं धन्यवाद देती हूँ कि आप हर एक के साथ में हैं, आपका पवित्र आत्मा हर एक के साथ में। यीशु मसीह मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। प्यारे प्रभु जी, एक एक जन परमेश्वर पिता प्रभु जो भी हालात उनके हैं, यीशु के नाम से आज के दिन में वो हालात बदल जाएं। प्यारे परमेश्वर, हम धन्यवाद करते हैं कि आपने रात भर संभाले रखा, सुरक्षित रखा प्रभु जी, अच्छी नींद से सुलाया प्रभु, पंखों की आड़ में हिफाजत से रखा और ये नए दिन में प्रभु जी आपने हम सबको जीवित रखा है, संगति का सहभागी बनाया है प्रभु। इस बात के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं प्यारे पिता। विशेषकर मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी इस सुबह में प्रभु जी जितने भी भाई बहन प्रभु प्रार्थना में शामिल है प्रभु, याद आज जो भी उनके प्रार्थना विनतियां हैं, जो भी उनके निवेदन लेकर वो आपके सम्मुख बैठे हैं प्रभु यीशु मसीह धन्यवाद करते हैं कि आप प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर देने वाले परमेश्वर हैं। खुदा धन्यवाद करते हैं, हम एडवांस में आपका धन्यवाद देते हैं पिता क्या जितने लोग प्रार्थना करने के लिए बैठे हैं, प्रार्थना विनतियों को आपके आगे रखने के लिए तैयार हैं। खुदावंद मैं धन्यवाद करती हूँ कि आपने उनकी प्रार्थनाओं को सुन लिया है, क्योंकि आपके कान धर्मी जन की प्रार्थना की ओर लगे रहते हैं। मैं धन्यवाद देती हूँ पिता इस नए दिन के लिए प्रभु, आज के दिन के लिए प्रभु आपकी ज्ञान बुद्धि समझ को, आपकी स्ट्रेंथ को परमेश्वर, आपके पवित्र आत्मा की guidance को प्रभु जी मांगते हैं प्रभु जी। हर एक डिस्टर्बेंस, हर एक दुष्ट के कार्य, हर प्रकार की नेगेटिविटी को यीशु के नाम से हम कैंसिल आउट करते हैं पिता। प्रभु आपके लोग प्रभु जी जब बड़े ध्यान से आपके वचन को सुना है प्रभु, हम आपके वचन को आज की सुबह में आदर देते हैं, अपने हृदय में परमेश्वर पिता उसे प्रथम स्थान में रखते हैं प्रभु जी। और मैं प्रार्थना करती हूँ कि प्रभु बड़े ध्यान से आपके लोगों ने वचन सुन, सुना और आपके वचन ने प्रभु इन्हें उत्साहित किया। आपका वचन मरियम के पास पहुंचा, उसी प्रकार आपका वचन आज की सुबह में प्रत्येक जन जो इस प्रार्थना में शामिल हैं उनके पास आपका वचन पहुंचा है। मेरे खुदावंद आपका वचन कहता है भयभीत ना हो। यदि आज किसी भी बात को लेकर प्रभु ये भयभीत हो रहे हैं, डर रहे हैं, घबरा रहे हैं पिता, तो प्रभु इसी समय परमेश्वर पिता अपनी असीम शांति को इन्हें दे। प्रभु जी आपने कहा है कि मैं तेरी हानि नहीं होने दूंगा, आपने कहा है कि मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है। हाँ परमेश्वर, तेरा अनुग्रह जो इन भाई बहनों पर हुआ है प्रभु वो बहुत आयत का है परमेश्वर पिता। प्रभु यदि आज ये किसी भी बात को लेकर भयभीत हो रहे हैं प्रभु यीशु के नाम से भयभीत करने वाली बातें, डराने वाली बातें, व्याकुल करने वाली बातें इसी वक्त इनके परिवारों से, इनके जीवनों से निकल कर चली जाए। प्रभु यीशु मसीह मैं आज की सुबह में प्रार्थना करती हूँ प्रभु, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो इनको आज के दिन में करनी है, बहुत सी ऐसी योजनाएं हैं जो आज के दिन में इन्होंने बनाई हैं, परंतु इन्हें डर है कहीं कोई विरोधी उठ खड़ा ना हो, या फिर कोई इनके काम को खराब ना कर दे, या फिर कोई भी परमेश्वर पिता इनके जीवन में प्रभु जी इंटरफेयर ना करे। मेरे प्रभु यदि आज इन्हें इनका मनुष्यों का डर है, या फिर प्रभु कोई भी बातें जो इन्हें भयभीत कर रही हैं, यीशु के नाम से आज इनके जीवनों से निकल कर चली जाए। और वो कार्य जो आज ये आज के दिन में करने जा रहे हैं प्रभु यीशु मसीह उस कार्य में आप इनके साथ में हो और इनका कार्य सफल होने पाए यीशु के नाम से। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता। प्यारे प्रभु जी, जब पिता इनका, अ, प्रभु ये सेवकाई करते हैं और इनका मन भयभीत है प्रभु जी, उस विरोध को देखकर प्रभु जब लोग इनके विरोध में खड़े हुए हैं पिता, बहुत से कामों को खराब करने के लिए तैयार हैं, परंतु इनके पक्ष में लड़ने वाले आप हैं। आप अपने लोगों के साथ में हैं यीशु मसीह, आप उनकी सहायता करें। उन भाई बहनों की मिनिस्ट्री में प्रभु जी आप आशीष दें मेरे खुदा। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु आज ये भाई बहन जो भी बीमार हैं, तकलीफ में है, सर्दी जुकाम है प्रभु जी, खुदावंद कैंसर, पैरालाइज, ट्यूमर, पाइल्स की प्रॉब्लम, अ, शरीर में एलर्जीज हैं प्रभु यीशु के नाम से इन सारी बीमारियों के ऊपर अधिकार लेते हैं और कहते हैं यीशु के नाम से इन भाई बहनों के शरीर से, बच्चों के शरीर से, बुजुर्गों के शरीर से निकल कर जाओ यीशु के नाम से। I command sickness get out in the name of Jesus. I announce healing in the name of Jesus. Father, धन्यवाद आपके चंगाई के लिए प्रभु जी। पिता बहुत से भाई बहन प्रभु जी अपने रिलेशनशिप को लेकर परेशान हैं पिता। प्रभु जब उनके आपस में प्रभु जी उनके जो बॉन्डिंग है प्रभु सही नहीं हो रही है पिता प्रभु, उनके थॉट्स नहीं मिल पा रहे हैं प्रभु जी। बहुत सी ऐसी बातें हैं प्रभु जी, जब उन्हें छोड़ने का प्लान कर रहे हैं, एक दूसरे से डिवोर्स लेने का प्लान कर रहे हैं, मैं प्रार्थना करती हूँ आप इन भाई बहनों से बातचीत करें, आप इनसे बातचीत करें प्रभु, जिन्हें आपने एक किया है प्रभु जी। खुदावंद कोई भी परिस्थिति, कोई भी गलत बातें उनके रिश्ते को खराब और तोड़ने ना पाए पिता परमेश्वर। मेरे खुदावंद आज प्रभु जितने भी भाई बहन प्रभु एडिक्शन में है, बुरी बुरी लतों में है खुदावंद, यीशु के नाम से उन बुरी आदतों के ऊपर अधिकार लेते हैं और कहते हैं इनके जीवनों से चले जाओ। माता पिता अपने बच्चों के लिए प्रभु जिनका रास्ता गलत ट्रैक पे जो वो चले गए परमेश्वर, उनका रास्ता बदल गया है प्रभु, वो व्याकुल है, वो भयभीत हो रहे हैं प्रभु कि अब इनका क्या होगा। परंतु प्रभु तेरा वचन कहता है परमेश्वर कि तू अपने लोगों को बचाता है परमेश्वर, उन्हें दलदल की कीच में से निकालता है प्रभु। उन्हें उसी प्रकार इन भाई बहनों के बच्चों को पिता, इनके परिजनों को पिता, इनके जानने वालों को, इनके परिवार के सदस्यों को आज उन सारी अंधकार की बातों से बाहर निकालें। धन्यवाद करते हैं आज के दिन में प्रभु इनके काम पर, इनके जॉब पर, इनके खेत खलियानों पर आपकी आशीष चाहते हैं, इनके घर के पशुओं पर प्रभु तेरी आशीष चाहते हैं खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जो भी कार्य करते हैं प्रभु, छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा, उस पे प्रभु आपकी सफलता, आपकी बरकत ये देखने पाए, ये निश्चय अपनी कमाई को खाने पाए। बहुत से भाई बहन प्रभु वो व्याकुल है प्रभु कि वो जो कुछ कमाते प्रभु उसका पता नहीं चलता है और कहाँ वो, अ, इनकम जाती है प्रभु इसका नहीं पता चलता है प्रभु। परंतु मैं प्रार्थना करती हूँ कि ये निश्चय अपनी कमाई को अपने परिवार के साथ खाने पाएं और आपकी तारीफ और महिमा करने पाएं। आपके लोग जो आज घटी कमी में हैं, यीशु के नाम से वो घटी कमी, वो कर्जे, वो हर एक जरूरत प्रभु यीशु के नाम से चली जाए और प्रभु आपके महिमा में धन से इनके लिए सब कुछ का प्रबंध होने पाए। थैंक यू जीसस, आपका धन्यवाद। आपने हम सब की प्रार्थनाओं को सुना और आज जितनी भी प्रार्थना विनतियां प्रभु जी हमारे साथ मिलकर इस प्रार्थना के दौरान आपके सम्मुख रखी गई, मैं धन्यवाद करती हूँ कि आपने सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। आज जितने भी भाई बहनों का जन्मदिन है खुदावंद, हम तेरे वचन के द्वारा उन्हें आशीष देते हैं पिता। तेरा वचन कहता है कि मैं तुझे दीर्घ आयु से तृप्त करूंगा और अपने उद्धार के दर्शन को दिखाऊंगा। आपने कहा है मैं तुझे बढ़ाऊंगा, तुझे आशीष दूंगा, तेरे नाम को महान करूंगा और तू दूसरों के लिए आशीष का कारण होगा। प्रभु इन दो वचनों के द्वारा प्रभु हम जिन भाई बहनों का जन्मदिन है उन्हें ब्लेस करते हैं प्रभु जी। आप बहुत से लोग हैं प्रभु जिनके जीवन में खुशियों के पल है, उन्हें ब्लेस करते हैं पिता। Thank you father Lord Jesus. सब कुछ आपके हाथों में देते हैं, हर एक विनती को आपके हाथों में देते हैं, हर एक उन भाई बहनों को जो सेवा कार्यों में हमारे साथ सहभागी बनते हैं, आपका, आपके, आपके राज्य को बढ़ाने के लिए प्रभु बीज को बोते हैं, प्रभु उन्हें फलवंत करें। धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हैं, यीशु के नाम से विनती को मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।